Hello friends, dev online help में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में आप जानेंगे स्कॉलरशिप फॉर्म रिन्यू करने के बारे में। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन बटन है उसे ऑल प्रेस कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको आ जाना है स्टेट स्कॉलरशिप पोर्टल। इस साइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से डायरेक्ट विजिट कर पाओगे। तो इस साइट पर आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है फ्रेंड, और नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको आ जाना है यहाँ पर स्टूडेंट कॉर्नर वाले सेक्शन में। यहाँ पर आपको मिलेगा रजिस्टर योरसेल्फ 2021-20। तो यहाँ से आप न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं स्कॉलरशिप पोर्टल पर, और यहाँ से आपको स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। तो रिन्यू करने के लिए आपको स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपके सामने लॉगिन पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप लॉगिन करके अपना फॉर्म रिन्यू कर सकते हैं। अगर आपके पास आईडी पासवर्ड नहीं है, आप जो है भूल गए हैं, तो आप अपना यहाँ से रिकवर कर सकते हैं स्टूडेंट आईडी और पासवर्ड को। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद स्टूडेंट का यहाँ पर फर्स्ट नेम देंगे और यहाँ पर स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ देंगे। तो यहाँ पर हम डेट ऑफ बर्थ फिल कर देते हैं चेक करके। और जो भी आपने स्कॉलरशिप पोर्टल में रजिस्टर्ड किया है मोबाइल नंबर, वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा इस वाले बॉक्स में। तो फ्रेंड, यहाँ पर आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही फिल करना होगा, तभी आप अपना जो है यहाँ पर आईडी पासवर्ड फॉरगेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं एक बार रीसेट पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद तो हमारा जो मोबाइल नंबर है वो हम चेंज कर देते हैं। और आप देख सकते हैं जो यूज़र पासवर्ड है वो यहाँ पर फॉरगेट हो चुके हैं। अब आपको लॉगिन करना होगा इसी यूज़र और पासवर्ड से। तो लॉगिन के लिए आपको यहाँ पर जो यूज़र आईडी दिखाई दिया था अभी, वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद आपको पासवर्ड फिल कर देना है। यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है आप जब फॉरगेट करेंगे तो आपके मोबाइल पर भी आ जाएंगे। तो यहाँ पर आपको दोनों फिल करने के बाद कैप्चा कोड फिल कर देना है जो स्क्रीन पर शो कर रहा है, और लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर होगा वो यहाँ पर आ जाएगा, स्कॉलरशिप पोर्टल में रजिस्टर्ड होगा। एडिट करने के लिए एडिट कर सकते हैं या फिर कंटिन्यू कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं सभी स्कॉलरशिप यहाँ पर आ चुकी हैं। S C S T O B C के लिए आपको जो है यहाँ पर इस वाले पर क्लिक करना होगा अप्लाई या फिर रिन्यू करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बता रहा है कि आपने इससे पहले जो है स्कॉलरशिप पोर्टल में जो है फॉर्म नहीं भरा था सेकंड ईयर में, तो अब आपको अपना यहाँ पर कोर्स कोड फिल कर दिए कीजिए जो भी आप कोर्स अभी वर्तमान में प्रेजेंट में कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम कोर्स कोड फिल कर देते हैं बीए का। ठीक है, इसके बाद सबमिट करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर स्कॉलरशिप डिटेल आ चुकी है 2020-21 post matric scholarship, college name, course code. नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं रिन्यू एप्लीकेशन आ चुका है ऑप्शन आपके सामने, और यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट का। तो पहले हम इसे रिन्यू करेंगे, इसके बाद डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर रिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से एक नई टैब ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको सबसे पहले यहाँ पर आना है student last year exam detail वाले सेक्शन में। और यहाँ पर आपको स्टूडेंट का जो यहाँ पर कोर्स ईयर प्रेजेंट में जो कोर्स चल रहा है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तो थर्ड ईयर, सेकेंड ईयर जो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर कोई भी आपने गैप नहीं दिया है तो आपका यहाँ पर ऑटोमेटिकली फिल होकर आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर एडमिशन की जो डेट है वो यहाँ पर फीस स्लिप से चेक करके फिल कर देनी है। तो आपने फीस पेमेंट की है उसमें आपको रसीद में देखने को मिल जाएगी एडमिशन डेट। इसके बाद यहाँ पर आपको कोर्स ईयर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, ईयर वाइज है, सेमेस्टर वाइज है। इसके बाद आपको जो प्रीवियस ईयर की डिटेल है वो फिल कर देनी है। तो जो भी आपने एग्जाम पास किया है तो आप देख सकते हैं बीए सेकेंड ईयर हमने यहाँ पर फिल कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर एग्जाम रिजल्ट की डेट आप फिल कर दीजिए अगर आपको पता है तो, नहीं तो आप अपने हिसाब से भी फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको जो भी नंबर प्राप्त हुए हैं वो यहाँ पर आपको फिल कर देने हैं, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पर अपनी मार्कशीट से चेक कर के या फिर अपनी नेट वाली मार्कशीट से चेक करके फिल करने के बाद आपको आउट ऑफ फिल कर देना है, कितने में से प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ पर 400 में से प्राप्त हुए हैं। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो परसेंटेज है वो ऑटोमेटिकली फिल होकर आ जाएगी। इसके बाद आपको रिजल्ट में सिलेक्ट करना है फर्स्ट वाला ऑप्शन। अगर आप पास हैं तो नेक्स्ट क्लास के लिए प्रमोट हो चुके हैं। अगर आपका रिजल्ट अवेटेड है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम प्रमोटेड नेक्स्ट क्लास सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको हॉस्टलर ऑप्शन सेलेक्ट करना है, येस और नो। इसके बाद आपको फादर्स की जो इनकम डिटेल्स देनी है, तो जो भी आपकी एनुअल फैमिली इनकम है वो यहाँ पर भरेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फादर हस्बैंड का जो भी यहाँ पर ऑक्यूपेशन यानी कि व्यवसाय है वो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर हम फादर is no मोर, ठीक है, यहाँ पर हम कर देते हैं, इनके अभी नहीं है, ठीक है। यहाँ पर नील लिख दीजिए या फिर आप कोई भी जो है यहाँ पर ऑप्शन मत लिखिए। इसके बाद आपको इनकम में यहाँ पर हम जीरो जीरो फिल कर देते हैं क्योंकि इनकी मदर्स इनकम यहाँ पर हम फिल करने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पर मदर्स इन मदर्स ऑक्यूपेशन में आपको कोई भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर अगर कोई वेबसाइट है तो वो सिलेक्ट कर लीजिए, अन्यथा आप यहाँ पर, ठीक है, एन आई एल या एन ए लिख सकते हैं। इसके बाद मदर्स की जो भी इनकम है वो आपको फिल करनी होगी, तो यहाँ पर हम फिल कर देते हैं। तो जो भी टोटल एनुअल इनकम है, ठीक है, मदर्स के नेम से इनका जो है इनकम सर्टिफिकेट है तो इसकी फिल कर देते हैं हम डिटेल्स। और यहाँ पर आपको कंफर्म कर देनी है जो भी इनकम है, ठीक है, सालाना इनकम। इसके बाद आपको अदर सोर्स से कोई इनकम है तो यहाँ पर लिख सकते हैं, अन्यथा आप यहाँ पर एन ए लिख दीजिए, नहीं है तो। इसके बाद आपको अदर सोर्स से इनकम जो है यहाँ पर जीरो जीरो फिल कर देंगे। अदर अदर सोर्स से अगर आपकी इनकम है तो आप फिल कर सकते हैं। इसके बाद टोटल एनुअल इनकम जो है यहाँ पर आ चुकी है जो मदर्स या फादर्स की है। इसके बाद आपको एक बार और कंफर्म कर देनी है यहाँ पर इनकम।
कंफर्म करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको इनकम सर्टिफिकेट का प्रकार सेलेक्ट कर लेना है, रेवेन्यू डिपार्टमेंट का है या फिर सेल्फ डिक्लेयर है। यहाँ पर इनकम सर्टिफिकेट पर जो भी डेट इशू डेट लिखी है वो यहाँ पर आपको फिल कर देनी है। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पर आपको चेक फॉर्म फॉर वैलिडेशन इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद स्टूडेंट की डिटेल्स आ जाएगी और यहाँ पर एडिट कर सकते हैं आप या फिर आप कंटिन्यू यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ठीक है फ्रेंड, तो देख सकते हैं renew and registered application form, ये देख सकते हैं सक्सेस हो गया। अब हमसे यहाँ पर केवाईसी मांग रहा है तो हम इसे अभी नहीं कर देंगे। अगर आप केवाईसी करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, तो इसे हम बाद में करने वाले हैं तो अभी नहीं पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड आप इसको जो है यहाँ पर फिल हो चुका है। अब आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। ठीक है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पर आपको अपलोड जो है इनकम सर्टिफिकेट, मार्कशीट जो भी लिखा है, फीस स्लिप, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपको डॉक्यूमेंट जो है जेपीजी फॉर्मेट में सौ के बी से कम साइज में अपलोड करना है, तो यहाँ पर हम चूज़ फाइल पर क्लिक करके जो यहाँ से अपनी डॉक्यूमेंट है यहाँ से ब्राउज कर लेंगे जहाँ पर भी आपने सेव कर रखे हैं। तो यहाँ पर आप तीनों फाइल जो है सिलेक्ट कर लीजिए, सौ के बी से कम साइज के आपको स्कैन करके और एडिट करके रख लेना है। तो यहाँ पर हमारे तीनों डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पर आ चुके हैं फ्रेंड। अब इसे अपलोड पर क्लिक करके यहाँ से जो है अपलोड कर देंगे। तो देख सकते हैं सक्सेस हो चुके हैं हमारे डॉक्यूमेंट जो सक्सेसफुली अपलोड। ठीक है, क्लोज करने के बाद अब आपको जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है लॉक करना होगा, तो इस पर क्लिक करेंगे एप्लीकेशन डैशबोर्ड पर लॉक करने के लिए। इसके बाद आपकी डिटेल आ चुकी है और यहाँ पर लॉक माई एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। ठीक है, इसके बाद आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जो है पहुँच जाएगा। ठीक है, तो जो भी स्कॉलरशिप में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उससे आपको ओटीपी चेक कर लेना है। देख सकते हैं success OTP has been send your registered mobile number पर जा चुकी है। यहाँ पर हम ओटीपी जो है फिल कर देते हैं। तो ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पर हम वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं एट डिजिट की ओटीपी हम वेरीफाई कर देंगे। यहाँ से वेरीफाई होने के बाद ये ओटीपी वेरीफाई हो चुकी है। अब लॉक एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद ये लॉक हो चुका है। लॉक होने के बाद फ्रेंड आपको प्रिंट आउट लेना होगा अपनी एप्लीकेशन फॉर्म का, ठीक है, कॉलेज में सबमिट करने के लिए। तो अब आपको प्रिंट आउट लेने के लिए आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में एप्लीकेशन डैशबोर्ड पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्टूडेंट की जो डिटेल्स है वो आ चुकी है, आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पर। तो अब आपको जो है यहाँ पर प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैप्चा कोड आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर कैप्चा कोड फिल कर देना है और प्रिंट माई एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सेव और ओपन का ऑप्शन आ चुका है, आप ओपन कर लीजिए या फिर सेव कर सकते हैं। तो देखिए ओपन करेंगे जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर प्रिंट आउट आ चुका है पूरा, यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट की डिटेल्स आ चुकी है, जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं वो आपको इसमें दिख जाएंगे। प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, प्रिंटर से अपना जो है प्रिंट यहाँ पर ले सकते हैं।
तो फ्रेंड, इस प्रकार से आप सिंपल तरीके से जो है अपना फॉर्म रिन्यू कर सकते हैं, अपना पासवर्ड यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है, और केवाईसी भी अगर आपने नहीं किया अभी तक तो वो आप कर सकते हैं। तो ये थी एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी अपना यहाँ से फॉर्म फिलअप कर सकें घर बैठे। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक और न्यू वीडियो में एक और न्यू टॉपिक के साथ। जय हिंद।